तस्वीरें आप देख रहे हैं, नितिन अग्रवाल अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने यहां पहुंचे हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं जो अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुंचे हैं।
वजह से जीतता हूँ, लड़ता हूँ। मैं आश्वस्त हूँ और पूर्ण विश्वास है कि इस बार हरदोई में आठों की आठों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है। हर चरण में भाजपा लीड ले रही है और आखिरी में आते आते मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि 300 प्लस, 300 से ज़्यादा सीटें भाजपा।
नहीं की।
ध्रुवीकरण की राजनीति।
हमारा सीधा सीधा नारा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। पांडे जी, ब्राह्मण चेहरा, एक बड़ा राजनीतिक ब्राह्मण चेहरा कल शामिल हुआ है।
कोई मतलब नहीं, कोई कहीं कहीं कोई नहीं, वो इस तरीके की बातों का भरोसा मत करिए। भारतीय जनता पार्टी शुचिता के साथ सबको साथ लेकर के चल रही है।
ठीक है।
तो देखिए, यहां पर ब्रजेश पाठक लगातार सवालों का जवाब दे रहे थे। जब उनसे पूछा गया कि मयंक बहुगुणा की मुलाकात अखिलेश यादव से हुई है, तो उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सबको साथ लेकर चलती है और यहां पर सबका साथ सबका विकास के फॉर्मूले पर हम काम करते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। और देखिए, बीजेपी अपने रूठों को मनाने के लिए पूरी जीतोड़ कोशिश कर लेती है राहुल, और ऐसे में जब तस्वीर कल अखिलेश यादव ने साझा की मयंक के साथ, तो उसको लेकर तमाम चर्चाएं शुरू हो गई। लेकिन आज देखिए ब्रजेश पाठक कह रहे हैं कि हम तो सबके साथ चलते हैं, सुचिता के साथ हम चुनाव लड़ रहे हैं और जीतेंगे भी। नितिन अग्रवाल को भी हमने दिखाया, हरदोई की सदर सीट से 3 बार जीत चुके हैं, चौथी बार चुनावी मैदान में है। हैट्रिक के बाद भी कहा जा रहा कि पूरा समीकरण वहां पर उनके पिता यानी कि नरेश अग्रवाल फिट बैठाते हैं। क्या इस बार वो वही करिश्मा दिखा पाने में कामयाब होंगे? ये भी दिलचस्प हो जाएगा क्योंकि बीजेपी के साथ है वो, अभी तक सपा के साथ थे।
देखिए, ये तो हरदोई की जनता ही बता सकती है कि वो किसे पसंद कर रही है, समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट को पसंद कर रही है या भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को पसंद कर रही है या बसपा को।
हाँ हाँ जी, हम्म,
बहुत सारी चीजें क्लियर नहीं होती, आप कितना भी अनुमान लगा लीजिएगा शिवांगी, लेकिन चीजें समझ में नहीं आती।
हाँ जी,
जहां पर लाखों मतदाता वोटिंग कर रहे हैं वहां पर आप हजार लोगों से बात करके कैसे अनुमान लगा सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल,
इसीलिए BHARAT SAMACHAR जो फैक्ट है, जो आधिकारिक चीजें हैं, वही बताता है।
हम्म
लगातार सुबह के 6 बजे से हम अपने दर्शकों को जानकारी दे रहे हैं और 3 चरणों में BHARAT SAMACHAR को सबसे ज्यादा देखा गया है।
हम्म हम्म
अगर सोशल मीडिया में बात की जाए तो सबसे ज्यादा देखा जाने वाला हमारा ये न्यूज चैनल है, चूंकि हम आधिकारिक जानकारी देते हैं, चुनाव से जुड़ी जानकारी देते हैं, हर तस्वीरें आपको पहले दिखाते हैं। लेकिन सवाल यह है कि इस बार की लड़ाई किन किन दलों के बीच में है। जो लगातार लोग कह रहे थे कि ये पश्चिमी UTTAR PRADESH है, जाटलैंड है, इसके बाद तीसरे चरण आते आते लोग कहने लगे कि यादवलैंड है।
हम्म, यादव लैंड,
लेकिन जो ये चौथा फेज है, यहां पर कोई भी दल कम नहीं है। यहां पर कांग्रेस का भी एक गढ़ है, कांग्रेस का गढ़ रायबरेली, जहां से सांसद सोनिया गांधी हैं।
हाँ, हम्म
तो सवाल यह है कि क्या वो अपने गढ़ को इस बार बचा पाएंगी? और सवाल शिवांगी हो जाता है लखीमपुर खीरी का भी, कि भाजपा के लिए चुनौती एक बड़ी है।
बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए लखीमपुर खीरी के मामले में लगातार देखिए विपक्षी दल बीजेपी को घेरता भी रहा है राहुल, और ऐसे में बीजेपी के लिए एक बड़ी चुनौती इसलिए भी आ गई है क्योंकि आशीष मिश्रा बेल पर बाहर आ चुके हैं, उसको लेकर भी तमाम सवाल खड़े हो गए। तो ये कुछ जिलों के समीकरण हैं जो बीजेपी के लिए चुनौती भरे हो सकते हैं। कुलदीप सिंह सेंगर का ये मामला ले लीजिए, उन्नाव में उन पर आरोप लगे, बीजेपी को वहां पर भी घेरा गया। हालांकि आज अभी वो सलाखों के पीछे हैं, लेकिन उसके बाद भी कांग्रेस ने देखिए सिंपैथी कार्ड कह रहे हैं लोग के चल दिया है।
नहीं, वहां भी देख बाहर आए हुए हैं। तो ये देखिए किन किन जिलों में ये मतदान होना है, ये तो हमारे दर्शक जान रहे हैं, सुबह से आप लगातार बता रही हैं, लेकिन तस्वीरें सबसे इंपॉर्टेंट और अहम हो जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हर तस्वीर BHARat SAMACHar का जैसा कमिटमेंट है वो आपको हम बता रहे हैं। और ये कौन कौन से कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे हैं हम आपको सीट बताते जाएंगे। यहाँ पे उन कैंडिडेट का नाम भी है।
हाँ।
पूरनपुर की ये सीट है, पीलीभीत के पूरनपुर की सीट में किन किन प्रत्याशियों के बीच टक्कर है वो आपके सामने है।
हम्म
अब आ जाइए बरखेड़ा में। बरखेड़ा में कौन किसको टक्कर दे रहा है ये तो बरखेड़ा विधानसभा की जनता भली बात जानती है, लेकिन वो प्रत्याशी जो प्रमुख प्रत्याशी जो यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं उनकी तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है।
हम्म हम्म जी।
बीसलपुर की तस्वीरें भी आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर सामने है।
हम्म
यहां कांग्रेस की तरफ से शिक्षा पांडे लड़ रही हैं, अनीस अहमद बसपा और दिव्या गंगवार सपा और विवेक वर्मा ये भारतीय जनता पार्टी से लड़ रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। और देखिए पीलीभीत सदर सीट पर टक्कर संजय सिंह की है, बीजेपी से है वो, शैलेंद्र सिंह है सपा से, शान अली है बीएसपी से, कांग्रेस के प्रत्याशी भी यहां पर चुनावी मैदान में शकील नूरी हैं जो कि यहां पर अपने तीनों प्रतिद्वंद्वी को यहां पर टक्कर देते नजर आ रहे हैं। तो पीलीभीत सदर सीट यानी कि चारों सीटों का हाल बताया, बीजेपी यहां पर कब्जा जमाए बैठी है अभी तक 17 से, लेकिन अब इस बार क्या होगा देखना होगा। लखीमपुर खीरी का रुख करेंगे, कस्ता सीट पर देखिए सौरभ सिंह बीजेपी के प्रत्याशी हैं और हाँ
बिल्कुल, अब ये कानून मंत्री हैं और इनकी सीट बदली है, मध्य से ये कैंट चले गए हैं, तो अपने मताधिकार का इस्तेमाल ये कर रहे हैं, यहाँ पहुंचे हुए हैं, अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म
सुबह से इनकी बात भी आप लगातार दर्शकों को हमारे सुना रही थी और अभी अपने मताधिकार का इस्तेमाल ये करने यहाँ पहुंचे हुए हैं।
हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल। और देखिए यहाँ पर बड़े चेहरे के करके BHARat SAMACHar पर नजर आएंगे जनता को, क्योंकि वो बड़े चेहरे जो उनके प्रतिनिधि के तौर पर वो चुनने वाले हैं वो भी आज अपने वोट का प्रयोग करते दिख रहे हैं। और एक संदेश उन लोगों के लिए भी जो लोग चाहते हैं कि उनका नेता कैसा हो, वो अपने नेता को देखकर वोट ही दें।
मुझे लगता है कि भाजपा जीतेगी और 300 के ऊपर, 350 के आसपास हम लोगों की सीटें होंगी। सपा, बसपा, कांग्रेस ये 35A और 370 आर्टिकल की तरह ये इतिहास के पन्ने में शामिल हो जाए।
इस बार चुनाव लड़े हैं, विधायक भी हैं और पिछली बार इन्होंने जबरदस्त परफॉर्मेंस दी थी।
हम्म हम्म
1 लाख से ज्यादा मतों से ये नोएडा विधानसभा से सीट जीत कर आए थे और शिवांगी सिर्फ 5 ही लोग ऐसे थे 403 विधानसभा में जो 1 लाख से ज्यादा मतों से चुनाव जीते थे, तो उनमें से एक थे ये।
बिल्कुल, हाँ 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 बिल्कुल। और देखिए बिल्कुल बिल्कुल, और देखिए उन्होंने भी बीजेपी की जीत का दावा किया, लेकिन अब तस्वीर देखिए ब्रजेश पाठक की दिखा रहे हैं, जिस पोलिंग बूथ पर वो गए हैं हमने देखा वो भी कतार में लग गए साक्षी महाराज की तरह राहुल। और अब देखते हैं कि वो भी क्या सीधे अंदर जाते हैं, एंट्री लेते हैं या फिर वो थोड़ा इंतजार करते हैं, थोड़ा ठहरते हैं। तो आज देखिए उनकी सीट पर प्रत्याशी के तौर पर जनता उन्हें चुनेगी, उनको लेकर जनता क्या फैसला करती है ये रिजल्ट हमें बताएंगे। लेकिन अभी फिलहाल सुबह से ही वो भगवान के सामने नतमस्तक होते नजर आए।
चूंकि जान रहे हैं कि बस यही हमारी पुकार सुनी जा सकती है, लेकिन अल्टीमेट इस वक्त जनता ही जनार्दन है।
हाँ हाँ,
महेश इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। चूंकि 9 जिलों में एक जिला शिवांगी फतेहपुर भी आता है, तो बहुत देर से हम महेश का इंतजार भी कर रहे थे कि इनके जिले में क्या स्थिति है, किस तरह से वोटिंग प्रक्रिया वहां पर हो रही है, क्या माहौल है, क्या कुछ उन्होंने देखा है।
बिल्कुल, हम्म हम्म।
इन 2 घंटों के ऊपर हो गए हैं। महेश जरा बताइए हमारे दर्शकों को अपने जिले के बारे में।
देखिए राहुल, फतेहपुर जिले में 18,99,571 मतदाता हैं और सुबह से मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई। किसी मतदान केंद्र में अधिक भीड़ दिखी, किसी में कम भीड़ दिखी। शहरी क्षेत्र की बात करें तो शहरी क्षेत्र में जो मुस्लिम आबादी है वहां पर मतदान का प्रतिशत कुछ ज्यादा होने की उम्मीद है। इस समय हम ग्रामीण क्षेत्र में भी है। फतेहपुर जिले में 3 मंत्रियों की प्रतिष्ठा दांव में लगी है। केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति का ये गृह जनपद है, यहीं से वो सांसद हैं। कारागार मंत्री जय कुमार जयकी भी यहीं से चुनाव लड़ रहे हैं। प्रदेश सरकार के खाद्य रसद मंत्री राज्य मंत्री रहे रणवेंद्र प्रताप सिंह धुन्नी सिंह यहीं से चुनाव लड़ रहे हैं। तो राहुल, कुल मिला के जो मतदान की प्रक्रिया है वो तेजी के साथ चल रही है और मतदाता लगातार वोट की चोट कर रहे हैं। जी राहुल।
बिल्कुल, 3 मंत्रियों की साख दांव पर है ऐसा हमारे संवाददाता बता रहे हैं। और अपने विधानसभा सीटों के बारे में बताइए, वहां पर वोटिंग प्रक्रिया के बारे में बताइए, जनता का रुझान क्या है वो बताइए, किस आधार पर किस मुद्दों पर वोटिंग कर रहे हैं, जो आपने बातचीत की होगी वो भी जरा बताइए, बिना किसी पार्टी का नाम लिए।
देखिए राहुल, जहां तक हम मुद्दों की बात करें तो मुद्दों में इस बार कोई भी नया मुद्दा नहीं है, लेकिन इस बार एक मुद्दा जो ग्रामीण क्षेत्रों में उभर के आया वो आवारा पशुओं का आया। किसानों का कहना था कि जो आवारा पशु हैं वो हमारी खेत की फसल बर्बाद करते हैं। लेकिन इधर जब कुछ राजनीतिक दलों के हाई प्रोफाइल नेताओं की जनसभाएं हुई, ये मुद्दे भी अपने आप में शांत हुए और कहीं ना कहीं जो है तो जो सरकार से एंटी मतदाता है वो तो जो है अपने हिसाब से वोट दे रहा है, सरकार की मुखालफत करके वोट दे रहा है। बाकी जो वोट पड़ रहे हैं वो हिंदुत्व के नाम पे जो है वोट पड़ रहे हैं। और इस चुनाव में मैं समझता हूं कि फतेहपुर जिले में हिंदुत्व का एक बहुत बड़ा मुद्दा जो है उभर कर सामने आ रहा है। जी राहुल।
चूंकि ये तराई बेल्ट है, रुहेलखंड का तराई बेल्ट भी है जहां पर मतदान की प्रक्रिया हो रही है, तो सबसे बड़ी समस्या एक चीज रहती है महेश की यहां पर बाढ़, इन्होंने अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर लिया है। कह क्या रहे हैं जरा सुनते हैं। इस्तेमाल कर लिया है, इनकी सीट बदली गई थी, मध्य से इन्हें कैंट भेजा गया था, वहां पर भारतीय जनता पार्टी का ही विधायक था। वहां चूंकि पिछली बार का जो मुकाबला था बहुत दिलचस्प लड़ाई थी, वहां पर वो जीत कर आए थे।
बिल्कुल। और देखिए अब दो तस्वीरें हम साथ साथ दिखा रहे हैं। एक तरफ देखिए ब्रजेश पाठक वोट डाल के बाहर निकले हैं और एक तरफ पोलिंग बूथों के बाहर की तस्वीरें जहां पर महिलाएं जो हैं वो पहुंच रही हैं वोट डालने। इमामबाड़े के पास के पोलिंग बूथ की तस्वीरें हैं ये, जहां पर महिलाओं की हिस्सेदारी भी देखी जा रही है और मुस्लिम मतदाता यहां पर काफी संख्या में है राहुल। और देखिए वोट डालने के बाद चेहरे पर मुस्कान के साथ लोग फोटो भी यहाँ पर शेयर कर देते हैं कि दिखाते देखिए भाई हमने अपने वोट का प्रयोग कर लिया है और आप भी कीजिए। खुशी जरूर होती क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे एक वोट से हमारे द्वारा चुनी गई सरकार बन रही है या फिर बिगड़ रही है, ये भी हो सकता है। हाँ हाँ
शिवांगी, मैं ब्रजेश पाठक जी को तो भले वीआईपी मानूं, लेकिन इन्हें वीवीआईपी मानूंगा, जिन्हें आप देख रही थी ये वीवीआईपी हैं।
हाँ बिल्कुल, हाँ हम्म
चूंकि आज इन्हीं का दिन है और यही तय करेंगे कि कौन विधायक होगा और उसके बाद कौन मुख्यमंत्री होगा, चूंकि यही सब कुछ बताएंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल
अब देखिए क्या कह रहे हैं, जरा सुनते हैं इनकी बात।
हम्म।
अभिषेक ने बात की है इनसे।
हमने इशू किया है, हमारा राम मंदिर है, राम मंदिर हमारा बनना चाहिए, इसीलिए हमने भाजपा को वोट दिए हैं। एक अरे वो सब वादे कुछ नहीं है, वादे सब बेकार हैं, कोई वादे नहीं हैं। हम तो केवल हम भाजपा को हर साल देते हैं और इस साल भी देंगे। राम, हाँ, कोई उसमें वो नहीं है। हाँ, योगी की तब तक हम वोट देंगे। हाँ।
का मुद्दा देखिए, भाजपा बार बार उठाती रही है राम मंदिर का मुद्दा। अवध में जब चुनाव होते तो सबसे ज्यादा प्रभावी हो जाता है और अब तो राम मंदिर निर्माण भी शुरू हो गया है। तो बीजेपी जानती कि इस मुद्दे को हम भुना सकते हैं, लोगों की भावनाओं से जुड़ा मुद्दा है और शायद उसी की तस्वीर भी थी। राहुल, आपने सुना, खुलकर बोल दिया कि हमेशा भाजपा को देते और इस बार भी भाजपा को दे रहे हैं, तो खुशी राम मंदिर की है मुझे लगता है।
कुछ लोग होते हैं जो लगातार एक ही पार्टी को वोट देते हैं, उनकी वैचारिक ये विचारधारा से वो सहमत होते हैं।
हाँ। हाँ।
तो अब बोल रहे हैं तो इसमें हमें क्या करना है, हमें दिखाना पड़ेगा जो कुछ कह रहा है।
जी बिल्कुल।
हमने तो उनसे बाकी पूछा कि और जो दूसरी पार्टियों के वादे हैं तो उन्होंने कहा कि उन वादों का कोई मतलब नहीं है, राम मंदिर बन रहा है।
हाँ
अभिषेक फिर कुछ कह रहे हैं, जरा उनकी बात सुनते हैं, उनके साथ कोई मौजूद भी है, वो क्या कह रहे हैं उनकी बात जरा सुन लेते हैं।
जी।
कि हालात कैसे हैं, कई जगह से आप होके आए हैं, क्या स्थिति है, आप अपने आप को कैसे देख रहे हैं, कहाँ देख रहे हैं?
हालात बहुत अच्छे हैं, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में भारी मतदान हो रहा है।
ये जो सुबह लाइनें लगी हुई थी मतदान केंद्रों पे, आपको लगता है?
हम लोग जीतने वाले हैं।
मायावती जी कहती है कि ध्रुवीकरण हो रहा है ब्राह्मण वोटों का।
दरअसल सभी लोग जो है अपना अपना दावा करते हैं और ये लोकतंत्र में इस प्रकार की बातें लोग करते रहते हैं, लेकिन जनता का आशीर्वाद बीजेपी को मिल रहा है। मैंने जो अंदर दृश्य देखा है उसमें बटन कह रही है कि कमल आ रहा है।
सर, कल एक फोटो वायरल हो रही है,
उसका कोई मतलब नहीं है, वो
नहीं तो आखिर यही समय क्यों चुना उन्होंने?
तो असल उनका विषय है, मेरा विषय ये है कि जनता का आशीर्वाद मुझे प्राप्त है।
चौथे चरण के एक दिन पहले ही फोटो क्यों, क्या पहले खिंचवाई गई थी फोटो?
जैसे जनता का, देखिए इस समय सब्जेक्ट ये है कि जनता का आशीर्वाद मुझे मिला हुआ है और आप देखेंगे अपार जनसमर्थन, प्रचंड बहुमत के साथ बीजेपी आ रही है।
सर
मयंक जोशी की फोटो।
उसका कोई मतलब नहीं।
दूसरा तीसरा चरण हुआ और चौथे चरण में क्या देख रहे हैं सर?
देखिए चौथे चरण में पिछली बार से भी अधिक हम सीटें जीतेंगे और इतनी बड़ी संख्या में मतलब बीजेपी के पक्ष में लहर चल रही है। मैं कह सकता हूं कि अपार जनसमर्थन के साथ हम लोग सरकार बनाने जा रहे हैं।
ठीक है।
ठीक है।
Brajesh Pathak ji, thank you very much.
Brajesh Pathak कह रहे हैं कि बटन कह रही है कि कमल आ रहा है, मैंने अंदर से देखा है। तो
बिल्कुल, ये वो एक तस्वीर का जिक्र कर रहे थे, मयंक बहुगुणा की तस्वीर है, कल सामने आई अखिलेश यादव के साथ।
जी। हम्म हम्म हम्म
असल में रीता बहुगुणा जोशी ये कोशिश कर रही थी कि उनके बेटे कैंट से लड़ जाए, भारतीय जनता पार्टी से बहुत कोशिश की, लेकिन चूंकि परिवारवाद को भारतीय जनता पार्टी उतना महत्व देती नहीं है इसलिए टिकट मिला नहीं।
हम्म हाँ जी।
इधर से बीजेपी प्रत्याशी अदिति सिंह हमारे साथ मौजूद है, अभी मतदान करके बाहर आई हैं। अदिति सिंह, क्या लग रहा है कि अगर 30 सालों से आपके परिवार का यहाँ पे कब्जा रहा है और इस बार बिना पिताजी के आप मतदान करके भी, किस तरह से लग रहा है, क्या माहौल आपको लग रहा है?
बहुत अच्छा माहौल लग रहा है और I think कब्जा तो बिल्कुल ही कब्जा रहा है तो बिल्कुल ही गलत शब्द होगा। जनता चुन के भेजती है तो हम, बल्कि भगवान ना करे दूसरे टाइप के लोग बन गए तो वाकई कब्जा चालू हो जाएगा। <laughs>
अगर जिस हिसाब से बात की जाए, जो कांग्रेस लगातार प्रियंका गांधी लड़कियों लड़ सकती हूँ कि दावे करती हूँ और यहाँ पे रोड शो भी निकाला था, और क्या लग रहा है कि जो कांग्रेस का गढ़ कहा जाता है, क्या ये गढ़ अभी भी सुरक्षित है?
देखिए, कांग्रेस का अब यहाँ क्या वर्चस्व है, क्या वजूद है, अगर आप लोग यहाँ की जनता से पूछें तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि क्या बाकी है। एक जमाने में था, उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता, पर वो पूरी तरीके से उस चीज को खो चुके हैं क्योंकि जनता बार बार उनको जिता के भेजती है और फिर आप पूरे 5 साल आएंगे ही नहीं, तो जाहिर सी बात है कि जनता आप इससे विश्वास उठ जाएगा जनता
अगर बात की सदर विधानसभा में कभी कमल नहीं खिला है, इस बार क्या लग रहा है आपको?
का। इस बार बहुत जोरों शोरों से कमल खिलेगा। <laughs>
पिछली बार 90,000 से अधिक लीड से आप विजयी हुई थी और इस बार क्या आंकड़ा क्या लग रहा है?
अब की बार 1 लाख पार।
हमारे साथ जो है सदर से जो है बीजेपी प्रचार।
से लेकर लखनऊ तक मैं जो सड़क पर लोगों का देख रहा हूँ, स्वतः लोग आ रहे हैं। मैं और डेवलपमेंट के जो काम किए हैं, अपनी पहचान, अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा को बचाने के लिए, बढ़ाने के लिए जो काम किए हैं, इन सब चीज़ों को मुझे लगता है कि जनता ने स्वीकारा है और यही कारण है कि भाजपा को लगातार जनता का विश्वास भी हासिल है।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि 400 सीट जीत रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
देखिए, अपने दावों का वो खुद मजाक बना देते हैं और मुझे लगता है कि आप सब लोग भी इस पर हंसे ही होंगे और उनके कार्यकर्ता भी उनके इस दावे पर हंसते हैं। मुझे लगता है कि सपा बसपा कांग्रेस यह 370 और 35A की तरह इतिहास के पन्ने में शामिल होने वाले हैं।
वो जोशी जी वो 85-15 की बात कर रहे हैं, आप 80-20 की बात कर रहे
नहीं, वो तो योगी जी ने कहा ही था कि गर्मी के डर से, गर्मी में ठंड के डर से वो 80 धीरे धीरे 90 ही जा रहा है। तो अब <laughs> तो मैं समझता हूं कि ऐसे लोग जो अपने देश में रहकर दूसरे देश की या पाकिस्तान की जिंदाबाद करने की जो दुस्साहस करते हैं, ऐसे लोगों के लिए वो साफ संदेश है। और आतंकवाद के नाम पर, जिन्ना के नाम पर वोट हासिल करने वाले समाजवादी पार्टी या अन्य दल, वह इस बात को अब समझ रहे हैं कि जनता ने उनको नकार दिया है।
हैं। मयंक जोशी ने जिस तरीके से अखिलेश यादव से मुलाकात की है वोटिंग से ठीक एक दिन पहले, क्या कहेंगे?
अब देखिए, वो क्या मुलाकात थी, क्या है, उस पर मुझे कोई कमेंट नहीं कर रहा हूं। मैं तो बस नहीं, कोई वो किया होगा, लेकिन मैं तो बस इतना कह सकता हूं कि भाजपा 300 से ऊपर सीटें लेकर आएगी। UTTAR PRADESH विकास के पथ पर तेजी के साथ और आगे बढ़ेगा। आतंकवाद, अपराध, भ्रष्टाचार, इसका समापन होगा, समाप्ति होगी और सपा बसपा कांग्रेस 35A और 370 की तरह है, यह इतिहास के पन्ने में शामिल होंगे।
Thank you sir, thank you sir, thank you sir, thank you sir, thank you sir.
तो पंकज,
सांसद साक्षी महाराज वोट कास्ट करके निकले हैं, बात करते हैं किस महाराज जी वोट कास्ट करके आए हैं, क्या कहेंगे?
भारी बहुमत से पूरे प्रदेश में सरकार बन रही है, 2017 से भी ज़्यादा। और उन्नाव में जहां एक सीट भी नहीं होती थी, इस बार हम 6 की 6 सीटें प्रचंड बहुमत के साथ जीत करके भाजपा के खाते में डालने वाले हैं।
आगे के जो 3 चरण हैं उनको किस तरीके से देखते हैं?
उधर तो आंधी है, सुनामी बन जाएगी। आंधी तो आज ही दिखाई दे रही है, तब तो सुनामी दिखाई देगी आपको।
तो ये थे बीजेपी के सांसद साक्षी महाराज जो वोट कास्ट करके बाहर आए हैं और जिनका कहना है कि अगले 3 चरणों में भी जो बीजेपी की है वो आंधी देखने को मिलेगी। अनुराज भारती, Bharat Samachar, उन्नाव, सत्यमेव जयते।
सतीश मिश्रा जी हमारे साथ हैं। 3 फेज का सर इलेक्शन हो गया, चौथे फेज का चल रहा है, बीएसपी को किस स्टेज में देखा जा रहा है?
बहुजन समाज पार्टी इन 3 फेजेस में नंबर 1 पर उतरी है और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आज का जी जो वोटिंग हो रही है, आज शुरुआत हमारे यहाँ पर बहन मायावती जी ने किया अपने वोट से, और उसके बाद आप देखेंगे कि किस तरीके से आज पूरे इस वाले चरण में भी बहुजन समाज पार्टी का को एक तरफा वोट मिलेगा। ये बहुत ही क्रूशल है इसलिए भी क्योंकि यहाँ पर ब्राह्मण समाज भी जो है बहुत बड़ी संख्या में, और ब्राह्मण समाज जो है वो अभी मीडिया लोगों ने उनका आंकड़ा अभी नहीं लगाया है, 14% में से 2-4% इधर उधर हो जाएगा, बाकी सब बहुजन समाज पार्टी को पड़ने जा रहा है इस चरण में, और एक तरफा वोट पड़ करके बहुजन समाज पार्टी को जिताने के लिए सर्वजन के लोग लगे हुए हैं।
सतीश चंद्र मिश्रा थे साथ में, उनका कहना है कि अच्छा चुनाव लड़ रही है बीएसपी और अंडर एस्टिमेट किया गया था अब तक बहुजन समाज पार्टी को, लेकिन इस फेज के बाद से अवध क्षेत्र में जहां चुनाव हो रहा है बहुजन समाज पार्टी राइज करती हुई दिखाई दे रही है। और उन्होंने अखिलेश यादव के उस दावे को भी खारिज किया कि बीएसपी कहीं एग्जिस्ट नहीं करती है। उनका कहना है सतीश चंद्र मिश्रा का कि बीएसपी को लोग जितना अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं वो उतनी ही तेजी से आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रही है। कैमरामैन अरशद के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Samachar, लखनऊ।
आज आप यहाँ से निकल रहे हैं, बड़ा लंबा संघर्ष किया है आपने, यहाँ पर बड़ी मेहनत की है, कितना कामयाब पा रहे हैं अपने आप को सरोजनी नगर क्षेत्र में?
नहीं, बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छा है। जनता का अपार स्नेह मिला है, अपार आशीर्वाद मिला है, जनता बहुत उत्साहित है, कार्यकर्ता बहुत उत्साहित है। भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से, राष्ट्र प्रथम की विचारधारा से हर आदमी भारतीय जनता पार्टी के साथ है और भारतीय जनता पार्टी यहाँ प्रचंड बहुमत से चुनाव जीतेगी।
आपके सामने प्रोफेसर अभिषेक मिश्रा भी चुनाव मैदान में है, वो भी बड़ा जीत का दावा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इस बार समाजवादी पार्टी सरोजनी नगर से निकलेगी।
देखिए, वो जिस विचारधारा के साथ चुनाव लड़ रहे हैं वो विचारधारा अपराधी प्रथम की है, माफिया प्रथम की है, भ्रष्टाचारी प्रथम की है, परिवारवादी है। वो विचारधारा को जनता पहले भी ठुकरा चुकी है, विधानसभा में ठुकरा चुकी है, लोकसभा में ठुकरा चुकी है। ये खाली जाति और धर्म के वोट के आधार पर सोचते हैं चुनाव जीत जाएंगे। चुनाव ऐसे नहीं लड़ा जाता है। राजनीति के लिए आपकी स्पष्ट चरित्र स्पष्ट होना चाहिए, नीतियां स्पष्ट होनी चाहिए, विचारधारा स्पष्ट होनी चाहिए। राष्ट्र इनके लिए मायने नहीं रखता। ये लोग माफियाओं, अपराधियों को जो जेल में है उनके परिवारों को टिकट देते हैं, गुंडों को टिकट देते हैं, चुनाव लड़ाते हैं। सोचते हैं जातीय समीकरण और धार्मिक समीकरण पाकिस्तान का करके, तुष्टिकरण करके, आतंकियों के मुकदमे छोड़ के तुष्टिकरण करके ये चुनाव जीत लेंगे। ऐसे नहीं होता, ऐसे बिल्कुल नहीं होता। और इस बार समाजवादी पार्टी मुक्त UTTAR PRADESH हो जाएगा।
सर, एक सवाल और था कि आप सरकारी नौकरी को छोड़कर जो है वो राजनीति में आए, तो किसने आपको प्रेरित किया कि यहाँ पे चुनावी मैदान में उतरिए और यहाँ आके संतुष्ट हैं आप राजनीति में?
नहीं, बहुत ज़रूरी है। देखिए, राजनीति बहुत महत्वपूर्ण है। विचारधारा जब देश में आप देख रहे हैं कि इस तरह की पार्टियां आ गई जो भ्रष्टाचार को आगे बढ़ा रही हैं, जो आतंकवादियों का समर्थन कर रही हैं, जो तुष्टिकरण की राजनीति कर रही हैं, ऐसी विचारधारा को प्रदेश से ख़त्म होना चाहिए। UTTAR PRADESH हिंदुस्तान का सबसे महत्वपूर्ण प्रदेश है। यहाँ इस तरह की विचारधारा बढ़ रही है, इस विचारधारा को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। राजनीति में मैं इसलिए आया हूँ, विकास करना है मुझे। सरोजनी नगर क्षेत्र जहाँ भारतीय जनता पार्टी ने मुझे प्रत्याशी बनाया है, इसको मुझे एक मॉडल क्षेत्र के रूप में विकास करना है और दिखाना है कि कैसे एक आदर्श विधानसभा क्षेत्र बनाया जाता है।
कैमरामैन शिवम के साथ सीमाब नकवी, BHARat SAMACHAR, लखनऊ। उनसे बात करते हैं कि UTTAR PRADESH में क्या माहौल है। सर, 3 चरण के मतदान पूरे हो गए हैं, भारतीय जनता पार्टी अपने आप को कहां पे पा रही है? क्या लगता है कि चौथे चरण में जनता का कितना प्यार मिलेगा?
देखिए, 3 चरणों के बाद ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की सुनामी चल रही है। जनता आगे आगे है, बाकी सब पीछे पीछे। हर कोई चाहता है कि योगी आदित्यनाथ जी की सरकार बने, UTTAR PRADESH में कानून का राज्य स्थापित हो और विकास की जो गति चल रही है और तेज गति से और UTTAR PRADESH को नंबर 1 का राज्य भारत के अंदर बनाया जा सके। निश्चित रूप से जनता का जो भाव मिल रहा है और जिस तरीके का जनसैलाब उमड़ा हुआ है, उससे प्रतीत होता है कि हम 350 के पार जाएंगे और फिर से योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में UTTAR PRADESH में सरकार बनाएंगे।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि 3 चरणों में भाजपा का सूपड़ा साफ हो गया है और साइकिल तेजी से चली है। उनके इस बयान को किस तरह से देखते हैं?
देखिए, उन्होंने पहले भी बताया था कि उनके सर पर इस समय भूत नाच रहा है। वैसे भी ये निश्चित रूप से दिखाई पड़ता है कि उनको कुछ पता नहीं चल पा रहा कि क्या हो रहा है, लेकिन अब जनता इसको तय कर चुकी है और जिस तरीके का उत्साह और उमंग और जनसैलाब आदरणीय प्रधानमंत्री जी के कार्यक्रमों में, आदरणीय मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रमों में, आदरणीय गृह मंत्री जी के कार्यक्रमों में, रक्षा मंत्री और सभी नेताओं के कार्यक्रम में जो जनसैलाब उमड़ा हुआ है और जिस तरीके की व्यवस्था आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने दिया है, UTTAR PRADESH का चतुर्दिक और सर्वांगीण विकास किया है, उसके लिए हर कोई चाहता है कि मेरा UTTAR PRADESH नंबर 1 का राज्य बने और कानून का राज्य स्थापित हो, हमारी बहन बेटियां सुरक्षित हों और तिथि त्यौहार हम शांतिपूर्ण ढंग से मना सकें। आदरणीय मुख्यमंत्री जी का जिस तरीके का प्रयास रहा है, गाजियाबाद से लेकर के गाजीपुर तक और बांदा से लेकर के बहराइच तक संपूर्ण UTTAR PRADESH एकजुट है और हर किसी के मन में इच्छा है कि कमल का फूल खिलाना है, भाजपा को लाना है, फिर से योगी आदित्यनाथ जी को UTTAR PRADESH का मुख्यमंत्री बनाना है। तो हमको लगता है कि निश्चित रूप से चौथे चरण में जितनी सीटों पर चुनाव हो रहा है, चाहे पीलीभीत हो, लखीमपुर हो, सीतापुर हो, हरदोई हो, उन्नाव हो, फतेहपुर हो, बांदा हो, रायबरेली हो या लखनऊ हो, सभी जगहों पर भारतीय जनता पार्टी भारी अंतर के साथ आगे चल रही है और विजय प्राप्त करेगी।
आप जीत का दावा कर रहे हैं, लेकिन अखिलेश यादव ने ये कहा कि 11 तारीख के बाद भाजपा कार्यालयों में भूत नाचेंगे।
<laughs>
उनके सर पर भूत नाच रहा है, इसलिए उनको भूत भूत दिखाई पड़ रहा है और सबको पता चल जाएगा। और अभी तो जिस तरीके का वातावरण दिख रहा है उसमें ये लगता है कि अखिलेश यादव का पूरी तरीके से सपा समाजवादी पार्टी का सफाया होने वाला है और हर सीट पर भारतीय जनता पार्टी अपना परचम लहराएगी। और निश्चित रूप से जो मोदी और योगी का जादू चल रहा है और जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा जो कानून का राज्य लाया है उनको हम लाएंगे। और जिस तरीके से जो जितना बड़ा दंगाई है उतना बड़ा सपाई है, जो जितना बड़ा अपराधी है उतना बड़ा समाजवादी बना है और आतंकियों के साथ जो उनका गठजोड़ सामने आया है, इन सब चीज़ों से अब जनता पूरी तरीके से आक्रोशित है। हर किसी के मन में है जल्दी हम बूथ पर पहुंचे और कमल वाले खाने की बटन को जोर से दबाएं और जो आतंकियों का संरक्षण करते हैं, जो दंगाइयों को छोड़ने की बात करते हैं, जो दंगाइयों को हेलीकॉप्टर से लाते हैं, उनको सबको जनता जनार्दन सबक सिखाएगी और फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार UTTAR PRADESH में बनाएगी।
सर, आप दंगाइयों की बात कर रहे हैं कि सपा का साथ रहता है, लेकिन कानून व्यवस्था को लेकर।